क्यों खेसारी लाल यादो इस मामले में भोजपुरी के सभी सुपस्टार स्टार और या यू कहले अपकमिंग सुपस्टार से बहुत आगे हैं अभी पिछले दिनों खेसारी लाल यादो पुनमदूबे के साथ एक स्टेश शो कर रहे थे उस स्टेश शो में पुनमदूबे ने खेसारी लाल यादो से कहा आप मुझसे बड़े हैं तो आप मुझे आशिरवाद दीजे तो तुरंथ खेसारी लाल यादों ने पुनमदूबे से ये कहा कि भले मैं आपसे बड़ा हूँ लेकिन आप हर मामले में मुझसे स्रेश्ट हैं आप पहले एक नारी हैं उस मामले में आप स्रेश्ट हैं और दूसरे आप ब्रामन हैं मैं यादा हूँ हर मामले में आप मुझ से उच्ची हैं इसलिए आप मुझे आशिरवाद दीजिए ऐसा कहके खिसारी लाल यादों ने उनके सामने अपना सिर जुका लिया और तुरंथ पुनमदूबे ने अपना हाथ उनके ऊपर रखकर कहा कि आपको मैं आशिरवाद देती हूं आप नित नहीं उचाईयों को भो करते हुए नहीं ना यकीन है नहीं देखे होंगे इसलिए खिसारी लाल यादों ने काजल रागवानी का भी बहुत सम्मान किया है । अब हो जाते हैं फिर भी यहाँ पर आपको बतादे कि खिसारी लाल यादों ऊसीधे चीधे प्रियंका पंडित को कोई आरोप नहीं लगाते हैं प्रियंका पंडित ने उनके तीन टावर वाले बयान पर फेस्बुक से लाइवा कर उनके लिए कुछ कहा और इस पर उनके फैंस ने यानि कि खेसारी लालियादों के फैंस ने प्रियंकाब्सदित को आढ़े हातों ले लिया इसमें खेसारी लाल यदाव ने प्रियंकाब्सदित को सामने से तो कुछ नहीं का लेकिन उनकी फैन फॉलोइंग ने बहुत कुछ कह दिया इसके लिए कहा जाता है कि उस वक्त भले ही खेसारी के फैंस की ये जुबान रही हो लेकिन शब्द खेसारी लाल यादो के ही थे खेसारी लाल यादो अपने फैंस से या यू कहले कि अपने कुछ चम्चों से प्रियंका पंडित को ये सब कुछ कहलवा रहे थे खेर लेकिन चाहे जो भी हो ये मामला आज दब चुका है और समय समय पर भले ही प्रियंका पंडित मीडिया में आकर खिसारी के खिलाफ कहती रहती है लेकिन खिसारी लाल यादो मीडिया में उनके खिलाफ कुछ नहीं कहते हाँ ये बात और है कि उनकी रही सही कसर उनके फैंस पूरी कर देते हैं